नमस्कार, मैं हूं Anchal Singh और आप देख रहे हैं NMF news. BBC पर जैसे ही कार्रवाई हुई, Congress समेत कई विपक्षी दल रोना शुरू कर दिए। उनका यह कहना है कि मोदी सरकार जो है वो प्रेस की स्वतंत्रता पर आघात कर रही है। सीधे तौर पर यह प्रेस पर एक तरीके का हमला बोला जा रहा है। BBC जो सच्ची पत्रकारिता करता है उस पर किस तरीके से मोदी सरकार एक्शन ले रही है। अब ये सारी बातें उस Congress की तरफ से भी कही जा रही हैं जिस Congress की ही नेता यानी कि पूर्व प्रधानमंत्री indira gandhi ने BBC पर दो साल के लिए बैन लगा दिया था। जी हाँ, पूरी खबर क्या है विस्तार से आपको बताएंगे। दरअसल income tax विभाग ने BBC के ऑफ़िस में सर्वे किया। BBC पर दो बड़े आरोप लगाए हैं जिसकी वजह से उस पर रेड पड़ी है। अब सबसे पहले आपको पहली वजह बताते हैं जिसके बाद कार्रवाई की गई है। सबसे बड़ी और पहली वजह है टैक्स चोरी। जी हाँ, BBC पर आरोप है कि BBC ने इंटरनेशनल टैक्सेशन में गड़बड़ी की है। जो नियम है इंटरनेशनल टैक्सेशन को लेकर उसका उल्लंघन किया गया है, वो नियम कानून माने नहीं गए हैं। income tax विभाग को यह भी शक है कि इस दौरान BBC ने टैक्स चुकाने की प्रक्रिया में बड़ी हेराफेरी की है, यानी कि टैक्स चोरी की गई। वहीं दूसरा आरोप BBC पर यह लगा है कि BBC ने ट्रांसफर प्राइसिंग में भी गड़बड़ी की है। अब यहाँ पर ट्रांसफर प्राइसिंग में गड़बड़ी का जो मतलब है वो ये है कि कंपनी के दो विभागों में लेन देन में ओवर प्राइसिंग करना। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आ, कुछ चीजें हैं जिनकी मार्केट वैल्यू कुछ और है, लेकिन अगर हम अपने ही कंपनी के लिए अपने ही किसी दूसरे विभाग से खरीद रहे हैं तो उसको महंगे दाम में खरीदना और दूसरा जो विभाग है वो महंगे दाम में बेचे। अब इससे ये साफ पता चलता है कि एक तो दिखाएगा कि हमारा खर्चा बढ़ गया है, ओवर प्राइसिंग करके एक तरीके से टैक्स बचाने का एक तरीका है ये। अब ये सारी चीजें BBC के द्वारा की गई हैं जिसका आरोप उस पर लग रहा है। अब इन आरोपों के बाद आईटी विभाग ने BBC पर रेड कर दी तो विपक्ष बौखला गया और मोदी सरकार पर हमला बोलने लगा, खासकर Congress. जी हां, BBC पर जैसे ही कार्रवाई की गई वैसे ही Congress के नेता जयराम रमेश ने बयान देते हुए मोदी सरकार पर हमला बोल दिया। अब आज भले ही Congress BBC के समर्थन में खड़ी हो गई हो और मोदी सरकार पर हमला बोल रही हो, लेकिन indira gandhi ने भी BBC पर बैन लगा दिया था। लेकिन आज Congress मोदी सरकार पर हल्ला बोल रही है। कई बड़े नेता प्रवक्ता सामने आ चुके हैं और वो ये बता रहे हैं कि इमरजेंसी जैसे हालात हो गए हैं, मोदी सरकार जो है आघोषित इमरजेंसी लागू कर चुकी है।
Congress ने इस मामले को लेकर ट्वीट भी किया था और उसने लिखा था कि पहले BBC की डॉक्यूमेंट्री आई, उसे बैन किया गया, अब BBC पर आईटी का छापा पड़ गया, अघोषित आपातकाल। अब Congress के इतना बोलते ही भाजपा ने Congress को याद दिला दिया 1970 का वो किस्सा जिसे सुन पूरी Congress बौखला गई। जी हां, सुनिए भाजपा प्रवक्ता गौरव भाटिया को, जिन्होंने ये याद दिलाया कि पूर्व प्रधानमंत्री indira gandhi ने BBC पर बैन लगा दिया था।
सबसे पहले यह कहना आज गलत नहीं होगा, BBC के अगर कृत्य देखें, जिसके उदाहरण मैं आपके समक्ष अभी पेश करूंगा, तो यह पूरे विश्व की सबसे भ्रष्ट बकवास कॉरपोरेशन हो गई है। और दुख की बात यह है कि BBC का प्रोपेगेंडा और Congress का एजेंडा एक साथ मेल खाता है। हम सब जानते हैं कि विश्व पटल पर किस तरह से श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत आगे बढ़ रहा है, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। बहुत सी ऐसी शक्तियां हैं जिनको ये बिल्कुल नहीं भाता है, और जब जब भारत आगे बढ़ता है तो ये एजेंसियां हों या राहुल गांधी और Congress पार्टी और जो राजनीतिक दल विपक्ष में है, उनको बड़ा दर्द होता है। सबसे पहले तो BBC का जो इतिहास है, कलंकित, काला, द्वेष भावना से भारत के खिलाफ कार्य करने का रहा है। और Congress पार्टी को सबसे पहले तो यह याद करना चाहिए किस तरह से देश की प्रधानमंत्री श्रीमती indira gandhi जी ने खुद BBC पे बैन लगाया।
दरअसल इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के मुताबिक 1970 में indira gandhi सरकार ने BBC को बैन कर दिया था, जब एक शो में भारत की नेगेटिव तस्वीर दिखाई गई थी। जी हां, 1970 में जब फ्रांसीसी निर्देशक लुइस मैले की डॉक्यूमेंट्री सीरीज BBC पर दिखाई गई तो इसके परिणाम स्वरूप delhi स्थित BBC का दफ्तर दो साल के लिए बंद कर दिया गया था। 1970 की गर्मियों में लुइस मैले की दो डॉक्यूमेंट्री कलकत्ता और फैंटम इंडिया का प्रसारण ब्रिटिश टेलीविजन पर किया गया। इस प्रसारण के बाद ब्रिटेन में बसे भारतीयों ने BBC की तीखी आलोचना की। विरोध का यह स्वर इतना बुलंद था कि यह delhi पहुंच गया और सरकार को भी इसकी जानकारी मिली। तब indira gandhi देश की प्रधानमंत्री थी और इन दोनों डॉक्यूमेंट्रीज को भारत में उन्होंने बैन लगवा दिया था, क्योंकि इन दोनों डॉक्यूमेंट्रीज में भारत में रोजाना की जिंदगी दिखाई गई थी। उस वक्त की भारत सरकार ने इस फिल्मांकन को पूर्वाग्रह से ग्रसित यानी कि किसी मामले के तथ्यों की जांच किए बिना ही राय बना लेने वाला बताया। इसके साथ ही सरकार का यह भी कहना था कि भारत को गलत रूप से पेश किया गया और इसके बाद BBC को भारत से दो सालों के लिए बाहर कर दिया गया था। और आज यही Congress हल्ला मचा रही है। जैसे ही BBC पर कार्रवाई हुई, Congress के नेता प्रवक्ता बयानबाजी करने लगे। जयराम रमेश का यह कहना है कि यहाँ हम अडानी के मामले में जेपीसी की मांग कर रहे हैं और वहां सरकार BBC के पीछे पड़ी हुई है, विनाश काले विपरीत बुद्धि। तो वहीं पर कई और भी नेता प्रवक्ता इसी तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं। सबसे पहले आपको सुनाते हैं जयराम रमेश का बयान, उसके बाद आपको सुनाते हैं Congress प्रवक्ता का बयान जिन्होंने BBC पर हुई कार्रवाई पर सवाल खड़ा किया है।
यहाँ हम जेपीसी की मांग कर रहे हैं अडानी के मामले में और वहाँ सरकार BBC के पीछे पड़ी हुई है। विनाश काले विपरीत बुद्धि। यहाँ हम जेपीसी की मांग कर रहे हैं अडानी के मामले में और वहाँ सरकार BBC के पीछे पड़ी हुई है। विनाश काले विपरीत बुद्धि।
अब सुनिए Congress के प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत को, जो ये कह रही हैं कि आप पर तरस आने लगा है pm modi, क्योंकि BBC के दफ्तर income tax टीम भेजकर आपने ये साबित कर दिया है कि आप एक घबराए बौखलाए तानाशाह से ज्यादा कुछ और नहीं हैं, पर जवाब तो देने ही पड़ेंगे। सुप्रिया श्रीनेत ने क्या कुछ कहा वो आप सुनिए, लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि जैसे ही Congress प्रवक्ता ने इतना कहा, लोग उन्हें याद दिलाने लगे कि इमरजेंसी भारत में कब लगी, किसने लगाई और इसके साथ ही BBC पर किस तरीके से indira gandhi ने बैन लगाया था।
BBC की एक डॉक्यूमेंट्री आई जिसपे प्रधानमंत्री मोदी और गुजरात दंगों को लेकर कुछ सवाल उठाए गए, कुछ आक्षेप लगाए गए। उस डॉक्यूमेंट्री को बैन कर दिया गया, लेकिन ठीक 29 दिन बाद चिर परिचित स्क्रिप्ट के अंदाज में प्रधानमंत्री मोदी का सबसे प्रबल फ्रंटल income tax BBC के दफ्तर आज इंडिया में पहुँच गया। कहते हैं रेड नहीं हुई, हमने सर्वे किया। आपने जो भी किया, आपने दुनिया को दिखा दिया कि आप वाकई में बौखलाए हुए हैं, घबराए हुए हैं, क्योंकि जो आपने किया है वो एक घबराया हुआ तानाशाही करता है। This is how people react when they panic. आपने इस देश के अधिकांश मीडिया को चरण चुंबक बनाने का काम किया है। आप उनसे कहिएगा बैठ जाओ तो वो लौटने को तैयार है, लेकिन अब आपने जो BBC के साथ किया है वो आपका असली चाल चरित्र और चेहरा दिखाता है। वो दिखाता है कि 22 अप्रैल 2014 को जब गुजरात के मुख्यमंत्री और इस देश की प्रधानमंत्री बनने की होड़ में नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मीडिया स्वतंत्र होना चाहिए, मीडिया को डरना नहीं चाहिए, और अगर कभी मीडिया डरा तो मैं उनके साथ खड़ा रहूंगा। आपके एक्शंस उसके बिल्कुल विपरीत है। आप मीडिया के ऊपर रेड करते हैं, लेकिन कहां तक सवालों से बचिएगा? इस पूरे देश पर आप income tax की और ईडी की और सीबीआई की रेड करा दीजिएगा। आज देश आपसे कुछ सवाल पूछ रहा है, चाहे वो अडानी पर हो, चाहे वो बेरोजगारी पर हो, चाहे वो महंगाई पर हो, चाहे वो गरीबी पर हो, चाहे वो आर्थिक असमानता पर हो, चाहे वो बुलडोजर चलाने वाली उन सरकारों पर हो जिसको आप तथाकथित डबल इंजन की कहते हैं। लेकिन आप पर अब मुझे तरस आने लगा है, क्योंकि आप एक बौखलाए हुए, घबराए हुए तानाशाह हैं। What you're doing, Mr. Modi, is what people do when they panic. I pity you. मुझे तरस आता है आप पर कि आपको BBC के दफ्तर पर एक रेड और एक सर्च, जो भी आप कहना चाहिए, करानी पड़ी, क्योंकि सवालों से आप बौखला गए थे। लेकिन ये सवाल तो देश पूछ रहा है और जवाब तो आपको देना ही पड़ेगा।